Hello students, our topic is usage of different rooms of the house. तो यही टॉपिक हमने कल स्टार्ट किया था, है ना? तो वो वाली वीडियो आपने देखी होगी। Different rooms of a house से हमने कल पढ़ा था, लिविंग रूम के बारे में भी हमने कल पढ़ा था। अब आज हम पढ़ेंगे किचन एंड बेडरूम के बारे में, ठीक है? तो आपकी बुक पे आपको बताया गया था कि आपको ये आइडेंटिफाई करने हैं और उन रूम्स की यूसेज लिखनी है। तो फर्स्ट रूम लिविंग रूम था, इसके बारे में हमने कर लिया। सेकंड इज़ किचन, है ना, ये किचन है और ये क्या है, बेडरूम। तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। सो किचन, किचन का यूज़ किसके लिए होता है ये आप सभी जानते हैं कि kitchen is mainly used for cooking delicious food, है ना। किचन में हम क्या करते हैं, किचन में तो हम सिर्फ खाना पकाते हैं, है ना। तो किचन किसके लिए यूज़ होता है, कुकिंग के लिए। तो वो कौन सा रूम है जहाँ पे हम कुकिंग करते हैं, उस रूम को हम क्या कहते हैं, किचन। ओके, फर्नीचर। अब किचन में फर्नीचर क्या-क्या रखा जाता है, तो किचन का फर्नीचर जो मेन फर्नीचर है that is kitchen cabinets. Kitchen cabinets क्या होते हैं, आप ये पिक्चर में देख सकते हैं, ये शेल्फ है सेंटर में, है ना। तो ये जो अलमीराज छोटी-छोटी दिख रही है ना आपको, अलमीराज टाइप, ये क्या है, किचन कैबिनेट है। ये क्या है, ये किचन कैबिनेट है, इन्हीं को हम किचन कैबिनेट कहते हैं। तो किचन में यही फर्नीचर रखा जाता है। उसके अलावा यूटेंसिल्स होते हैं, है ना, यूटेंसिल्स मीन्स बर्तन, गैस होता है, है ना, क्रॉकरी वगैरह होती है। और मेन फर्नीचर बट क्या है, किचन कैबिनेट्स, ठीक है। So kitchen cabinets are main furniture. Then next है आपका बेडरूम, ठीक है। तो बेडरूम क्या होता है, जहाँ पे जनरली बेड होते हैं, है ना, जहाँ पे हम सोते हैं। तो बेडरूम किसके लिए यूज़ होता है, bedroom is mainly used for sleeping, सोने के लिए ही तो यूज़ होता है, है ना। बेडरूम में हम सिर्फ सोते हैं। हम लिविंग रूम में बैठते हैं दिन भर, टॉक करते हैं, रीड करते हैं, टीवी देखते हैं, और जब शाम हो जाती है, रात हो जाती है, तो हम सोने कहाँ चले जाते हैं, बेडरूम में, है ना। देन फर्नीचर, बेडरूम में हम कौन सा कौन सा फर्नीचर रखते हैं, तो मेन फर्नीचर जो बेडरूम है तो बेड, बेड रखते हैं, इसीलिए उसका नाम पड़ा बेडरूम, है ना। चेयर भी रखता है कोई कोई अपने बेडरूम में, टेबल भी होता है बेडरूम में, और वार्डरोब भी होती है। वार्डरोब क्या होती है, अलमीरा टाइप जो बनाते हैं जहाँ पे हम अपने क्लॉथ्स रखते हैं, कपड़े रखते हैं, तो उन्हें हम वार्डरोब कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ मेन फर्नीचर है कहाँ का, बेडरूम का। तो आज आप बेडरूम और किचन को अपनी नोटबुक पे लिखें और इन्हें लर्न करें। Okay, thank you.